हेलो फ्रेंस नमस्कार मैं हूँ आपका होस्ट ब्रह्मदेव फ्रेंस इससे मैं मई का महिना चल रहा है और ज्यादातर आम के पोधों में लगे हुए फल सेमी मैच्योर हो चुके हैं यानि उनका आकार काफी बढ़ चुका है आज मैं आम की दो ऐसी बहतरीन विराइटी से आपका परीचा करवाऊंगा जो गमले में लगाने के लिहाज से काफी उप्यूक्त है 12 इंच के क्लेपॉट में लगे हुए जिन दो आम के पोधों को अभी आप देख पा रहे हैं उनमें से एक पोधे में फरवरी के महीने में फ्लावरिंग हुई थी और इस सेमें उसमें लगे हुए फलों की साइज 4-6 इंच तक की हो चुकी है जबकि दाहिनी तरब जो दूसरा आम का पोधा है उसमें मई के सुरूवात में फ्लावरिंग हुई है जो काफी अन्यूज्वल है लेकिन इसमें आस्चर्च की कोई बात नहीं है क्योंकि यह एक बारहमासी आम का पोधा है जिसमें साल के किसी भी महिने में फूल आ सकते हैं बलकि यह कहना ज़्यादा सही होगा कि इसमें फूल और फल एक साथ लगे हुए भी दिख सकते हैं तो यह दोनों आम किस विराइटी के हैं? इनकी खासियत क्या है? इन्हें मैंने कब और कैसे लगाया था? इन सभी बातों की जानकारी आगे आपको दूंगा सबसे पहले बात करते हैं इस मैंगो प्लांट की जिसमें फल लगे हुए हैं इसके फलों का आकार एक केले की तरह है और इसी वज़ा से इसे बनाना मैंगो कहा जाता है यह एक exotic plant है जो थाइलेंड में काफी popular है लेकिन इसकी popularity अब इंडिया में भी काफी बढ़ रही है बनाना मैंगो का फल केले की तरह आकार लेता है और इसकी लंबाई 10 से 11 इंच तक बढ़ सकती है इसके फलों का टेस्ट भी पकने पर काफी मीठा और जायकेदार होता है बनाना मैंगो के बीज भी काफी पतले होते हैं बनाना मैंगो दूसरे आम की ही तरह साल में केवल एक बार फल देता है लेकिन इसके ग्राफ्टेट प्लांट को अगर आप लगाते हैं तो सिर्फ एक साल में ही इसमें फ्लावरिंग और प्रूटिंग होने की सुरुवात हो जाती है बनाना मैंगो के इस प्लांट को मैंने ऑक्टूबर 2021 में इस कलेपॉट में लगाया था उस समय प्लांट की हाइट लगवग देर फीट की थी जो बढ़कर अब तीन फीट की हो गई है बनाना मैंगो के इस प्लांट में इस समय सिर्फ तीन ही फ्रूट्स बचे हैं या बड़े हो पाए हैं क्योंकि प्लांट सिर्फ 12 इंच के छोटे क्ले पॉट में लगा हुआ है इसमें फ्लावरिंग होने के बाद मार्च के महीने में धेर सारे फ्रूट्स लगे थे लेकिन ज्यादातर नीचे गिर गए क्योंकि प्लांट को मिलने वाले पोसक तत्तों की मात्रा काफी सेमित है अब ऑक्टूबर के महीने में मैं इसे इससे भी बड़े पॉट में सिफ्ट करूँगा ताकि नेक्स सीजन में और भी ज़्यादा फ्रूट्स ले सकूँ बनाना मैंगो के इस प्लांट को आज से देर साल पहले यानि ऑक्टूबर 2021 में मैंने कैसे लगाया था इसकी पूरी जानकारी मैं आपको पहले ही अपने वीडियो के माध्यम से दे चुका हूँ इसका लिंक स्क्रीन पर इससे में डिस्प्ले हो रहा है आप चाहे तो उसे क्लिक करके देख सकते हैं फ्रेंड्स अब बात करते हैं इस दूसरे मेंगो प्लांट के जिसमें मई के महिने में फ्लावर्स आये हैं आप देख सकते हैं कि फ्लावर्स साखा के उपरी भाग में आये हैं इस प्लांट में तीन ब्रांचेज हैं और तीनों ब्रांचेज के उपरी भाग में फ्लावर्स आये हैं इस प्लांट को भी मैंने अक्टूबर 2021 में ही लगाया था उस समय इसकी हाइट 15 इंच के आसपास थी इसे लगाने के 4-5 महिनों बाद ही यानी मार्च 2022 में इसमें फ्लावर्स आ गए थे और एक फल भी लगा था लेकिन उससे में प्लांट की हाइट काफी कम थी और फूल या फल लगने से पहले उसे मजबूती की आवसकता थी अब डेर साल बीतने के बाद प्लांट की हाइट लगबग 4 फूट की है और या पहले से काफी स्ट्रॉंग है तो मेंगो प्लांट की इस वेराइटी का नाम है कैटी मौन मेंगो यह भी थाइलेंड की एक किस्म है लेकिन दूसरे आमों की तुलना में यह अलग है दरसल यह एक ऐसा सदा बहार आम का पोधा है जिसमें साल भर फूल और फल एक साथ आते रहते हैं आने वाले दिनों में इस प्लांट में छोटे फल, बड़े फल और फूल एक साथ देखने को मिलेंगे कैटी मौन मेंगो की खासियत यह भी है कि यह आम का एक बहुत मीठा किस्म है कैटी मौन मेंगो के कच्चे फूरूट का टेस्ट भी मिठास लिए होता है पकने पर यह बहुत मीठा हो जाता है और इसका स्वाद भी उंदा होता है केटी मौन मेंगो को मैंने आज से देड़ साल पहले यानि अक्टूबर 2021 में कैसे लगाया था इसकी पूरी जानकारी मैं अपने वीडियो के माध्यम से पहले ही दे चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा है तो उपर जो वीडियो लिंक स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है उसे क्लिक करके देख सकते हैं फ्रेंड्स मेरे हिसाब से बनाना मेंगो और कैटी मौन मेंगो ये दोनों ही आम की बेहतरिन किसमे हैं और वेफसाई खेती के साथ साथ टेरेस गार्डन के लिए भी काफी उप्यूगत है इसके फ्रूट्स की साइज, क्वालिटी और टेस्ट सभी बहुत अच्छे हैं मैंने आम के इन दोनों ही एक्जॉटिक किसमों के ग्राफ्टेट पोधे को कैलकटा की एक ओनलाइन नरसरी से मंगवाया था जिसका लिंक मैंने डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है नरसरी का लिंक मैंने आपकी सुविधा के लिए दिया है अगर आपको खरीदारी से किसी तरह का नुकसान होता है तो इसके लिए सिटी गार्णिंग चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा अपनी पसंद की जाहिर करने के लिए किर्पिया लाइक बटन को दबाएं